अलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अमीत और आप देख रहे हैं दिल्ली NCR का नमबर बन सर्वी सेंटर सूरज कम्प्यूटर आज ही एपल का एक लैप्टोप आया है जिसका मोडल होता है A237 मोडल हम कहां से देखते हैं मोडल हमारे बोटम पर लिखा रहता है आपको आप नजर नहीं आएगा बहुत ध्यान से देखने पर यह यहां पर बोटम पर कुछ लिखा रहता है जिसमें हमारा मोडल भी लिखा है A237 तो हम बात करते हैं इस laptop की आजकल मार्किट में Apple का ये वाली स्रीज बहुत आ रही है मार्किट में A23, या आप चाहो तो पुराना भी मिल जाकता है जो पुराना model इसका 2022 का manufacturer है जायत 22-22 का तो वह भी अभी मार्किट में और ये नए अभी अभी लॉंच ही है इसका जो अभी 2023 model इसका आया है अभी मार्किट में Apple का ये वाला model बहुत विकड़ा है तो हम इसकी यदि बात करें कि ये laptop कैसा होता है laptop बहुत अच्छा होता है जोटा है 13 इंच में है आपको बता दें कि ये laptop कैसा होता है या नहीं लेना चाहिए तो उसमें पासवर्ट डाल के एक बार देखते हैं क्या इसकी क्या configuration है वही हम आपको दिखा रहे हैं तो अब हम देखते हैं कि इसमें आपको दिखाते हैं कि हम इसमें कैसे इसका अबाउट चेक करेंगे कि इसके बारे में इसमें क्या configuration है और क्या नहीं है वह हम इसमें आपको दिखाते हैं अबाउट इस PC में जाएंगे इस Mac उसके बारे में यहाँ पर आपको दिखेगा 8GB Memory है इसमें इसका जो है यह जो इसमें डला हुआ है Mac OS जो है यह आपको दिख रहा है कि Ventura 13.3 और अब इसके हम और जादे डिटेल की बात करते हैं और इन्फो में जाते हैं तो इसके बारे में हम पता करते हैं यह है हमारा M1 8GB RAM है और इसके हम storage की यदि बात करें storage में हम यदि जाएं तो storage देख लेते हैं कितना है डिस्पले जो है इसमें 13.3 इंच का है रेटिना डिस्पले है जैसा कि मैंने आपको बताया था यह रेटिना डिस्पले है इसमें तो और हम आप जाते हैं इसके आपके signal वगेरा Wi-Fi वगेरा बहुत अच्छा है Bluetooth है नेटवर्क है यह सारी चीज़े इसमें जो है पूरी configuration हम आपकी इसमें दिखा देते हैं अब हम storage की जो बात करें इसमें जाते हैं हम आपका इसमें यह देखोंगे 256 GB SSD के साथ है यहाँ पर आप देखोंगे 217 अविलेबल है 215 GB वह ही आपको मिलता है तो यह 256 के साथ आया हुआ latest model है 8 GB RAM है 256 GB SSD है M1 यह है इसका जो model है M1 सीरीज यह होती है इसकी Apple जी तो इसमें यह 23-33 model जो हम overall बात करें वैसे तो no doubt कि Apple अच्छे laptop होता है जो आजकर laptop का model आ रहा है 23-33 जो हमने उपजर किया है इसमें कोई problem नहीं है आप इसको ले सकते हैं अच्छी speed वगेरा होती है normal काम ग्राफिक काम के लिए आपको पता ही है ग्राफिक वगेरा के काम के लिए अब कराते हैं हमें storage जो लेना पड़ता है एक्स्टरनल पर लेना पड़ता है काम की अधियम बात करें रेटिन डिस्पले है no doubt बहुत अच्छा डिस्पले होता है विज्वल्टी बहुत अच्छी होती है Apple में Apple में यह laptop आप जो अफ्ग्रेड करके भी 15 इंच में model आपता है A90 A A 1990 आ रहा है वो भी same EC की M1 series का ही है तो वो थोड़ा बड़ा हो जाता है 15 इंच में साही जा जाता है ग्राफिक के काम के लिए वह अच्छा होता है यह basic काम के लिए आप वर्ड एक्सल पेडियर ओफिसियली जो काम होते हैं उसमें आप यदि यूज करें तो 23 से बहुत परफोर्मेंस का बहुत अच्छा experience है उसमें आप यूज कर सकते हैं और एक बात ओर है यदि आप अमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें और comment box में आप हमें अपनी problem बता सकते हैं आपको apple में कोई problem आ रही है या apple laptop आपको खरीदना है तो क्या configuration करीद सकते हम आपका reply करेंगे धन्यवाद